नमस्कार साथियों, मेरा YouTube channel Suvidha 2010 में सादरपूर्वक अभिनंदन। मैं हूं Ravi Kant Bhakat.
सुनो सुनाओ ज्ञान बढ़ाओ 144 के माध्यम से आज बात करेंगे 10 मई को घटित महत्वपूर्ण घटनाओं के साथ जन्मदिवस, पुण्यतिथि, उत्सव एवं अवसरों के बारे में। आज के इस एपिसोड में सन 1503 से लेकर आज तक घटित महत्वपूर्ण घटनाओं को आसान और सरल शब्द में बताएंगे। साथ ही साथ ताजा तरीन घटनाएं यानी कि Current affair पर एक नजर डालेंगे। अंत में एक स्पेशल टॉपिक पर बात करेंगे। आज का स्पेशल टॉपिक है 2-DG, भारत ने खोजा कोरोना की नई दवाई। इसके बारे में जानने के लिए वीडियो को शुरू से अंत तक ध्यान से सुने, काम करते करते सुने, आराम करते करते सुने, दूसरों को भी सुनाए, ज्ञान बढ़ाएं। सभी प्रकार की प्रतियोगिता परीक्षा में पूछे जाने वाले सामान्य ज्ञान यानी कि GK को स्ट्रॉन्ग बनाएं। आसानी से आपको, आपके आश्रिताओं को सरकारी नौकरी मिले, इसी शुभकामनाओं के साथ शुरू करते हैं आज की सुविचार से। आज का सुविचार है, माना कि प्राकृतिक बहुत सहनशील है, फिर भी अति अत्याचार प्रलय और महामारी का कारण बनता है। इसी के साथ शुरू करते हैं देश और दुनिया के इतिहास में आज के दिन घटित अतीत एवं वर्तमान की महत्वपूर्ण घटनाएं। सन 1503 ईस्वी को इटली के खोजकर्ता और नाविक कोलंबस ने कायमान द्वीप की खोज की। 1526 ईस्वी को पानीपत की पहली लड़ाई जीत के बाद बाबर ने तत्कालीन भारत की राजधानी अकबराबाद, जो आगरा के नाम से प्रसिद्ध है, में प्रवेश किया। सन 1655 ईस्वी में ब्रिटिश सेना ने जमैका पर कब्जा किया। सत्रह सौ बावन ईस्वी में बेंजामिन फ्रैंकलिन ने अपने पतंग फ्लाइंग प्रयोग के साथ बिजली कंडक्टर की जांच की। सत्रह सौ अड़सठ ईस्वी को जॉन्स विल्किंस को the north Britain ने के लिए एक लेख लिखने के लिए कैद किया गया, जिसे किंग जॉर्ज थ्री की गंभीर आलोचना की गई थी। इस कार्रवाई में लंदन में दंगे हुए थे। सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी को अपने दादा लुई पंद्रह की मौत के बाद लुई सोलह फ्रांस के राजा बने। सत्रह सौ छियानवे ईस्वी को नेपोलियन ने लोदी ब्रिज के युद्ध में ऑस्ट्रिया को हराया। अठारह सौ एक ईस्वी को त्रिपोली के पास्का में कॉन्सल्ट पर फांसी देने के बाद संयुक्त राज्य पर युद्ध की घोषणा की। अठारह सौ अट्ठाईस ईस्वी को हेनरी डंकन ने स्कॉटलैंड में मरु रुथवेल में दुनिया का पहला वाणिज्यिक बचत बैंक खाता बैंक खोला था। अठारह सौ तेईस ईस्वी को मिसिसिपी नदी को ने, नेविगेट करने के लिए पहला स्टीमबोट फिशिंग स्नोलिंग पर गया। अठारह सौ तैंतीस ईस्वी को ले बेन खोई विद्रोह सम्राट मिन और वियतनाम के खिलाफ शुरू हुआ। अठारह सौ सैंतीस ईस्वी को आतंक न्यूयॉर्क शहर में शुरू हुआ, यानी कि लड़ाई। अठारह ईस्वी को भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम इसी दिन मेरठ की छावनी से प्रारंभ हुआ था। अठारह ईस्वी को लंदन में इंपेरियल संस्थान खोला गया था। 1808 ईस्वी को वेस्ट वर्जीनिया के ग्रेफ्टन में चर्च सर्विस के दौरान पहला मदर्स डे मनाया गया था। 1824 में जे एडगर हुवर की जांच ब्यूरो का प्रमुख नियुक्त किया गया था। 1925 ईस्वी को न्यूजीलैंड के प्रधानमंत्री विलियम मासी का कार्यालय में निधन हुआ। 1934 ईस्वी को स्वराज अधिनियम संयुक्त राज्य अमेरिका में जारी किया गया। 1936 ईस्वी को मैनुअल अजाना स्पेन के नया राष्ट्रपति बने। उन्नीस ईस्वी को आठवां इंपीरियल सम्मेलन लंदन में शुरू हुआ। 1946 ईस्वी को जवाहरलाल नेहरू भारत के कांग्रेस पार्टी के नेता चुने गए। उन्नीस तिरानवे ईस्वी को संतोष यादव दुनिया के सबसे ऊंचे पर्वत शिखर एवरेस्ट पर दो बार पहुंचने वाली विश्व की पहली महिला पर्वतारोही बनी। उन्नीस चौरानबे ईस्वी को दक्षिण अफ्रीका में नेल्सन मंडेला द्वारा प्रिटोरिया में एक ऐतिहासिक समारोह में राष्ट्रपति पद के सपन शपथ ग्रहण की। दो, सन 2001 को भारत व तजाकिस्तान की संयुक्त घोषणा पर हस्ताक्षर हुए। इसी साल घाना में फुटबॉल मैच के दौरान हिंसा 130 मारे गए। सन 2003 को मोजाम्बिक के राष्ट्रपति जोको अल्बर्टो फिसानो छह दिवसीय यात्रा पर भारत पहुंचे थे। सन 2005 को लाहौर अमृतसर बस सेवा शुरू करने पर भारत और पाकिस्तान सहमत हुए। सन 2006 को उन्नीस सौ सतासी में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित ऑस्कर एलियास ने दोबारा कोस्टारिका के राष्ट्रपति पद की शपथ ग्रहण की। सन इसी साल इसरो के अध्यक्ष जी माधवन नायर और नासा के प्रशासक माइकल ग्रिफिन ने चंद्रमा पर भेजे जाने वाले भारत के चंद्रयान एक पर दो अमेरिकी वैज्ञानिक उपकरण लगाने के लिए एक सहमति पत्र पर हस्ताक्षर किए। सन 2007 को अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन ने कार्यस्थली पर होने वाले मतभेद भेदभाव पर रिपोर्ट जारी किया। सन 2008 को लेबनान में ईरान समर्थित विद्रोह संगठन हिजबुल्लाह ने राजधानी बेरूत में मुस्लिम इलाके पर कब्जा करने का दावा किया। सन 2012 को दक्षिण पश्चिम एशियाई सीरिया की राजधानी दमिश्क में दो बम धमाके में 55 लोगों की मौत और 370 घायल हुए। सन उन्नीस को कराची से दिल्ली जा रहे विमान को भारतीय वायुसेना ने घेरकर जयपुर में उतारा। सन 2019 को राष्ट्रपति ट्रंप ने पैट्रिक शानहन को बनाया नया रक्षा मंत्री। सन 2020 को ईरान नौसेना अभ्यास के दौरान गलती से हुए प्रक्षेपास्त्र हमले में 19 सैनिक मारे गए, लगभग 15 अन्य घायल हुए। सन 2020 को वंदे भारत मिशन के तहत कुवैत से एक सौ इकहत्तर फंसे भारतीय यात्रियों को लेकर विमान चेन्नई पहुंचा और उज्बेकिस्तान से 21 भारतीय नागरिकों को नई दिल्ली पहुंचाई गई। अब उन महान व्यक्तियों को याद करते हैं जिनका जन्म आज ही के दिन हुआ था। अठारह ईस्वी को अल्फ्रेड वेब, जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष थे, इनका जन्म हुआ था। जमुनालाल बजाज पुरस्कार से सम्मानित प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी एवं राजनीतिज्ञ विचित्र नारायण शर्मा का जन्म अठारह को हुआ था। बांग्ला और हिंदी फिल्मों में प्रसिद्ध नायक, संगीतकार एवं अभिनेता पंकज मल्लिक का जन्म 1905 को हुआ था। भारतीय संविधान के विशेषज्ञ एवं पद्म भूषण से सम्मानित सुभाष कश्यप का जन्म उन्नीस सौ उनतीस को हुआ। तेरहवीं लोकसभा के सदस्य बृजलाल खाबरी का जन्म 1961 को हुआ। जोगेंद्र सिंह यादव, जो परमवीर चक्र से सम्मानित भारतीय सैनिक थे, इनका जन्म 1980 को हुआ। अब उन महान शख्सियतों को याद करते हैं जो आज ही के दिन हमें अलविदा कह गए। महाराष्ट्र के प्रसिद्ध समाज सुधारक और दलितों के हितैषी छत्रपति शाहू महाराज का निधन 1922 को। एक प्रसिद्ध चिकित्सक, प्रसिद्ध राष्ट्रवादी मुस्लिम नेता जिन्हें भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में भाग लिया था, नाम मुख्तार अहमद अंसारी का जन्म 1936 को हुआ। पेनिसिलिन के विकास के महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाले सर एडवर्ड इब्राहिम की मृत्यु उन्नीस सौ निन्यानबे को हुआ। महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री सुधाकर राव नाइक का मृत्यु 2001 को। फिल्म जगत के मशहूर उर्दू शायर कैफी आजमी का निधन 2010 को, सॉरी 2002 को। भारत में सऊदी अरब के पहले राजदूत शेख अहमद इब्न उस्मान उल मुलहेम का निधन 105 वर्ष की आयु में 2006 को हुआ। ग्रैमी पुरस्कार से विजेता बेटी राइट का निधन 2020 को हुआ। अब बात करते हैं आज ही के दिन मनाए जाने वाले महत्वपूर्ण अवसर एवं उत्सवों के बारे में। आज श्री भगवान अमीनाथ जी मत्स्य कल्याणक शब्द कदर, श्री जोगेंद्र सिंह यादव जयंती, श्री सुधाकर नाइक स्मृति दिवस मनाया जाता है। अब बा, बात करते हैं प्रतियोगिता परीक्षाओं की दृष्टि से आज का महत्वपूर्ण मुख्य समाचार यानी कि Current affair के बारे में। सबसे पहले राष्ट्रीय Current affair पर मुख्यमंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने सोनोवाल को के इस्तीफा के बाद असम के नए सीएम हेमंत विश्व शर्मा ने राज्यपाल जगदीश चंद्र मुखी ने शपथ दिलाई। उड़ीसा से राज्यसभा सांसद और प्रख्यात मूर्तिकार रघुनाथ महापात्र का भुवनेश्वर में सतहत्तर वर्ष की आयु में निधन हुआ। दिल्ली और अहमदाबाद के बाद झारखंड पहुंचा ब्लैक फंगस। रामगढ़ के एक 38 वर्षीय युवक हुए संक्रमित। आसाम। अब बात करते हैं आर्थिक Current अफेयर्स पर। राज्य रक्षा मंत्रालय ने एएमसी यानी कि army medical corps SSC short service commission के 400 सेवानिवृत्त चिकित्सा अधिकारियों की भर्ती के लिए AFMS arm force medical service को आदेश दिया। अंतर्राष्ट्रीय Current अफेयर्स पर बात करते हैं। चीन के स्वांग लॉन्ग मार्च 5B रॉकेट का मलबा हिंद महासागर में गिरा। दक्षिण सूडान के राष्ट्रपति सल्वा किर ने 2018 में शांति समझौते के तहत संसद को भंग कर दिया। स्कॉटलैंड स्वतंत्रता समर्थक स्कॉटिश नेशनल पार्टी एसएनपी ने चौथा सीधा संसदीय चुनाव जीता। पाकिस्तानी मूल के ब्रिटिश नागरिक शाहिद खान 2016 के बाद दूसरी बार लंदन के मेयर चुने गए। अब बात करते हैं खेलकूद के Current अफेयर्स के बारे में। मर्सिडीज चालक लुई हैमिल्टन ने, ने Formula One Spanish Grand Prix race जीती। Madrid open Madrid open tennis में बेलारूस की आर्या सबलेंका ने महिला एकल खिताब जीता। मेक्सिको ने साउन कैनेलो अल्वारेज ने विश्व सुपर मिडिलवेट मुक्केबाजी का खिताब जीता। अब बात करते हैं आज के स्पेशल आज के स्पेशल टॉपिक्स पर। 2-DG भारत ने खोजी कोरोना की नई दवाएं के बारे में। 2-DG भारत ने खोजी नवा नई कोरोना वायरस का दवा, नाम दिया गया है 2-DG अर्थात 2 diclo oxy D glucose. Doctor Ravi Reddy's laboratory में इस दवा को विकसित किया है। यह दवा पूर्णतः देश में ही विकसित किया गया है। यह देश की पहली दवा होगी जिसे परीक्षण के तौर पर नहीं पूर्णतः इस्तेमाल की अनुमति मिली है। यह दवा पाउडर के रूप में पानी में घोलकर दिया जाएगा। इस दवा का खासियत है तुरंत संक्रमित कोशिकाओं तक पहुंच जाता है। यह दवा वायरस को ग्रोथ को रोककर ऑक्सीजन लेवल को बढ़ा देता है। इस दवा के प्रभाव से मरीज में जल्द ही संक्रमण की लक्षण समाप्त हो जाता है। इस दवा का एक से दो एक डोज का डोज का मूल्य 500 से 600 रुपया के बीच होने का अनुमान लगाया जा रहा है। रोगी को कितनी डोज देनी है यह डॉक्टर तय करेगा। अनुमान लगाया जा रहा है कि अगले एक दो सप्ताह के अंदर दवाई बाजार में उपलब्ध हो जाएगा। साथियों, इसी के साथ आज के लिए विदा लेता हूं। वीडियो देखने, चैनल के साथ जुड़े रहने के लिए धन्यवाद। वीडियो को लाइक कर सभी ग्रुप एवं दोस्तों को शेयर कर दे। अगर आप नए दर्शक हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ऑल नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबा दें। नेक्स्ट वीडियो और नई जानकारी के साथ कल फिर मिलेंगे। आपका दिन मंगलमय हो। रविवार परिवार के सभी लोग स्वस्थ रहे, मस्त रहे, खुश रहे, इसी शुभकामनाओं के साथ जय हिंद, जय भारत।